हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप Facebook Account Deactivate कैसे करेंगे। तो सबसे पहले आपको फेसबुक अकाउंट को लॉगिन कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए हमारा फेसबुक आईडी ओपन है। यहाँ आपको राइट साइड में थ्री लाइन का ऑप्शन शो हो जाएगा, तो इस थ्री लाइन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। आपको नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है सेटिंग एंड प्राइवेसी, और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है सेटिंग। तो हमें सेटिंग पे क्लिक कर देना है। हम सेटिंग पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ हमारे सामने न्यू पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पे हमें क्लिक कर देना है पर्सनल एंड अकाउंट इन्फॉर्मेशन, इस पे हम क्लिक कर देंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे न्यू पेज ओपन हो गया है। यहाँ पे आपको शो हो जाएगा अकाउंट ऑनरशिप एंड कंट्रोल, इस पे हमें क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है डीएक्टिवेशन एंड डिलीशन, तो हमें डीएक्टिवेशन एंड डिलीशन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन शो हो जाएगा, डीएक्टिवेट अकाउंट और डिलीट अकाउंट। अगर आप अपने फेसबुक आईडी को परमानेंटली डिलीट करना चाहते हैं तो सेकेंड वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है, और अगर आप अपने फेसबुक आईडी को कुछ समय के लिए डीएक्टिवेट करना चाहते हैं तो फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो देखिए मैं फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दी हूँ। अब हमें नीचे कंटिन्यू टू अकाउंट डीएक्टिवेशन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको अपने फेसबुक आईडी का पासवर्ड यहाँ डाल देना है। अगर आपको फेसबुक आईडी का पासवर्ड नहीं याद है तो नीचे आपको ऑप्शन मिल जाता है फॉरगेट पासवर्ड। फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करके आप अपने फेसबुक आईडी का न्यू पासवर्ड बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अपना पासवर्ड डाल दे रही हूँ। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैं अपना पासवर्ड डाल दी हूँ। अब हमें कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। यहाँ हमारे सामने न्यू पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पे आपसे पूछता है कि आप अपने फेसबुक आईडी को डीएक्टिवेट क्यों करना चाहते हैं, तो यहाँ से आपको रीजन सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ से मैं सेलेक्ट कर ले रही हूँ I have a privacy concern, इस पे हमें टिक कर देना है। नीचे आपको ऑप्शन मिल जाता है कंटिन्यू का, तो कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। तो देखिए दोस्तों, कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाता है। तो हमें नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है कंटिन्यू का, तो कंटिन्यू पे हमें क्लिक कर देना है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमारे सामने न्यू पेज ओपन हो जाता है। अगर आपने फेसबुक पेज बनाया होगा तो फेसबुक पेज भी आपका डीएक्टिवेट हो जाएगा। तो नीचे आपको ऑप्शन मिलता है डीएक्टिवेट माई अकाउंट, तो नीचे डीएक्टिवेट माई अकाउंट पे क्लिक कर देना है। तो देखिए दोस्तों, फेसबुक आईडी हमारा डीएक्टिवेट हो गया है। यहाँ पे कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो गया है। अगर आप अपने फेसबुक आईडी को दोबारा से लॉगिन करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर डालिएगा, और अगर आपने जीमेल से लिंक किया होगा तो जीमेल अपना डाल सकते हैं। और नीचे आपको पासवर्ड डाल देना है और यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक कर देना है, तो आपका फेसबुक आईडी लॉगिन हो जाएगा। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।